हेलो दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है मारे यूटूब चानल टाइमिकर तारिफ में दोस्तों आज हम आपको दिखा ले जा रहे हैं अपने लेजर रूम में कि किन किन मशीनों से यहां इसके बाद अपने डॉक्टर साब से आपको इनके बारे में एक बार विस्तार स समझवाएंगे लाला जो मैं जिनतना इन मशीन के बारे में मैं जानता हूं वो मैं आपको बजा देता हूं सचले दोस्तों आपको यह उठाकर इसके पास ले जाना पड़ेगा दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए माई यूटूब चैनल टेकनिकल तारिफ को और दवाए बै रिमुँ में या कोई बी डार्क सरकल हो चहरे पर कोई भी गाढ़ा निशान हो चीवी ज्यादा तरए टैटू रिमुँव में बहुत अच्छा गाम करती है और बहुत से लोगों को टैटू रिमुव करने में बहुत ही आसानी होती है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट दोस्तो, फिलाल मैं इसको ओन करकर नहीं दिखाऊँगा क्योंकि जब डॉइन का रहेंगे, तो इसलों करकर हम आपको दिखाएंगे अभी, चलते हो एम अपनी आगे यूज़ करते हुए देखा नहीं है तो इसके लिए मैं इसके बारे में थोड़ा कम बाते करूंगा तो वैसे यह बस इतना जान लिए कि ओलिम वन मसीन है यह हेर फिमु ओर यह टैटो रिमु और डाइक सरकल और लाइटिंग फ्ल मसीनन के लिए को लिखा होए मिलेगा गुपाल rozm मशीन है और यह बी स्कीन लाइटिंग के काम आती है इसकीन पर डार्क सरकल हो या काला पन हो चहरे पर इसको भी हमाप चहरे का काला पन इसको भी हम आपको ओन करकर नहीं दिखाएंगे यह डाक साब आने वाले हैं डोक्टर साब के आने पर कर ही हम इसको आपको ओन करकर दिखाएंगे और चलते हम अपनी next machine पर है है यह machine है heating machine इसको यह में controller दिए हुए है इन से heat control करते हैं यह heating के काम आती है heating से कुछ इलाज होता है तो वह डॉक्टर साब को पता है किस समय कितनी हीट देनी है और क्यों हीट देनी है तो वो डाट साथ अब में चलिए हम आपको चलते हैं नेक्स्ट मशीन पर लेका नेक्स्ट मशीन हमारी यह है और इस मशीन का सबसे ज़्यादा यूज होता है यह देख लीजिए आप एक बार ठीक से इस मशीन को इस मशीन का सबसे ज़्यादा यूज होता है इस मशीन का हम विस्तार से आपको डोक्टर साब से थोड़ा इसके बारे में यह देखे दो दोस्तों यह यह मशीन है हेर रिम्बू जिसको अंचाहिब बाल आ जाते हैं या फिर किसी इनसान को चेस्ट पर बाल होते हैं वो उनको नहीं चाहता है उनको आटवाना चाहता है तो यह उसको बहुत ही आसानी से और बिना ही साइड इफेक्ट के उसको रिमूव कर देती है और फ्यूचर में कभी बाल नाने की संभाव ना होती है यह देखे इंपर और दोस्तों इन मशीनों का सबसे बहतर जो फायदा है वो कितना इनका काम है यह उतना अपना काम करती है और कोई भी साइड इफेक्ट नहीं डालती है और अपने काम में बहुत ही बहुत ही कारगर साबित होती है दोस्तों मशीने तो और भी है लेकिन यह हमारा जो और लेजर रूम फर्ष्ट है यह हमारे लेजर रूम फर्ष्ट क परना पड़ेगा हम उसके लिए दूसरी वीडियो बनाएंगे नहीं तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी और आप लोगों को देखने में भी प्रोबलम होगी तो इसलिए हम छोट-छोटी वीडियो बनाना पसंद करते हैं ताकि आप लोग देखते हुए डिस्टप न यह कृट यह लगर है यह नीचे से उपर को फोल्ड होने का इसके अंदर टैक्निक है और यह सारी सिस्टम देवे हैं तो दोस्तों यह मेज भी एक टीटमेंट के लिए बहुत ही कारगर सावित होती है दोस्तों और भी बहुत से छोट-छोट एउप करण हैं उनके बारे मे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे बहुत ही छोट छोटे जोप कराना हैं दोस्तों वे भी बहुत ही काम करते हैं और हमारे पास बहुत सारे जोप कराना ऐसे जिसको आप फ्यूचर में कभी देख पाओगे लेकिन आप जिस टाइम हम आपको दिखाएंगे आपको पहली बार देखने के लिए मिलेंगे वे चीज़े तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छे लेगे की और आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होगी तो चले सब्सक्राइबर सब्सक्राइब कर लिएगा ठैंक यू दोस्तों